सो हे एवरीवन, इस वीडियो में बात करेंगे स्प्रेड ऑपरेटर की, कैसे स्प्रेड ऑपरेटर को यूज़ करना और ये करता क्या है। यहाँ पे मैं इस एग्जाम्पल मैंने एक एग्जांपल क्रिएट किया हुआ है spread dot J S and उसको मैंने लिंक किया हुआ index dot H T M L में, और यहाँ पे वो फाइल को मैं रन कर रहा हूँ कंसोल पे। ओके, तो यहाँ पे आपको आउटपुट मिलेगा। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, const student is equals to एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट क्रिएट किया एंड then इसमें हमने स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन ऐड की which is name and age and उसका कुछ एड्रेस यहाँ पे ऐड किया। ठीक है, ना मुझे इसका कॉपी क्रिएट करना है, तो हम कॉपी क्रिएट इसका कैसे करेंगे एक स्टूडेंट ऑब्जेक्ट में। तो हमने लिखा यहाँ पे const student copy is equals to एक नया ऑब्जेक्ट बनाएंगे और इस ऑब्जेक्ट के अंदर हम एक एक वैल्यू स्टूडेंट ऑब्जेक्ट की अगर निकाल लें तो हमने लिखा यहाँ पे नेम का वैल्यू कहाँ से जाएगा, student one dot name and then same तरीके से age student dot age and address is equal to student dot address. तो इस तरह से मैंने स्टूडेंट का एक कॉपी क्रिएट किया स्टूडेंट कॉपी में and let me print it console dot log student copy को हमने प्रिंट किया, कॉमा स्टूडेंट को भी हमने प्रिंट किया। तो कंसोल में आपको दिख रहा है इसका एक कॉपी क्रिएट हो चुका है, राइट। तो ये जो काम है, मैं जब मैं क्या कर रहा हूँ, स्टूडेंट का सिंपली कॉपी क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे नेम में स्टूडेंट का नेम ऐड कर रहा हूँ, एज में स्टूडेंट का एज, एड्रेस के अंदर स्टूडेंट का एड्रेस जो कि ऑब्जेक्ट है। तो अगर मेरे पास इस तरह का कोई कंडीशन है, इस तरह का अगर हमारे पास कोई सिनेरियो, तो हम यहाँ पे स्प्रेड ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हैं। स्प्रेड मतलब क्या होता है, स्प्रेड करना कोई चीज़, राइट। तो अगर मैं यहाँ पे डॉट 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 लिखता हूँ स्टूडेंट, तो इसका मतलब ये है कि स्टूडेंट की सारी जो वैल्यूज़ हैं वो स्टूडेंट के अंदर, स्टूडेंट कॉपी के अंदर आ जाएंगी। And when I printed you can see same output. ठीक है, जो मैंने पहले लिखा हुआ था एक एक करके प्रॉपर्टीज को कॉपी किया, वैसे ही अगर हम स्प्रेड स्टूडेंट लिख देते हैं तो स्टूडेंट ऑब्जेक्ट है, ये स्प्रेड हो जाएगा, मतलब कॉपी हो जाएगा पूरे स्टूडेंट कॉपी ऑब्जेक्ट के अंदर। तो इसके लिए आपको पहले एक ऑब्जेक्ट बनाना जरूरी है, एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट, ओके, एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट बनाना जरूरी है एंड then उसके अंदर हम लिखेंगे डॉट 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 स्टूडेंट। तो स्टूडेंट की एक एक वैल्यू इस स्टूडेंट कॉपी के अंदर आ जाएगा एंड then जब हम उनको प्रिंट करेंगे तो दोनों ऑब्जेक्ट अलग अलग होंगे, राइट। तो ये एक उसका एक यूज़ केस है। सेकंड यूज़ केस देखते हैं। हमारे पास एक एरे है, नंबर्स नाम का एक एरे है, नंबर्स, और इस नंबर्स में हम मल्टीपल एलिमेंट्स यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, one two three four five and six, right. और नंबर ऐड कर लें, हम लिखा seven comma eight comma nine like this. Now मुझे अगर इस नंबर का एक कॉपी क्रिएट करना है नंबर एरे का, तो हम लिखा नंबर्स कॉपी एंड हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट ऐड करेंगे, एक एरे ऐड करेंगे। एरे ऐड करने के बाद हम लिखो डॉट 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 और वो array numbers dot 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 arrays, तो इससे क्या होगा, ये जो पूरे नंबर्स हैं ये कॉपी होके इसके अंदर यहाँ पे आ जाएंगे लाइक this. ठीक है, तो ये एक यूज़ है स्प्रेड ऑपरेटर का कि इससे हम एक ऑब्जेक्ट को कॉपी क्रिएट करते हैं एक दूसरे ऑब्जेक्ट के अंदर, एक एरे का कॉपी क्रिएट करते हैं एक दूसरे एरे के अंदर। तो एक एम्प्टी एरे बनाना है and then dot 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 array का नाम, वेरिएबल का नाम, और वो जो एरे के एलिमेंट्स है वो सारे इसके अंदर आ जाएंगे। Let me print it, console dot log numbers का कॉपी हमने प्रिंट किया, कॉमा हमने यहाँ पे नंबर्स को प्रिंट किया, तो सेम नंबर है, राइट। तो ये यूज केस है स्प्रेड ऑपरेटर का। That's it. Spread operator का यूज हम जनरली एक ऑब्जेक्ट को कॉपी करने के लिए करते हैं, लेकिन यहाँ पे कॉन्सेप्ट है deep copy and shallow copy. ये क्या होता है देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।